हेलो गाइस, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको अपने सेकंड काउंसलिंग के लिए क्या करना है, कैसे करना है और क्या-क्या प्रोसेस होना है। ठीक है, आप लोग के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे। तो देखिए, जब आप अपने आईडी को ओपन करेंगे और यहाँ पे जब आप थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा, पूरा डिटेल्स आपको यहाँ पे दे दिया है। सीट कंफर्म हुआ है या नहीं हुआ ये भी आपको दे दिया है और फीस पेमेंट का भी यहाँ पे फ्रीज फ्लॉट का भी ऑप्शन आपको दिया है। तो आइए हम सीट कंफर्मेशन को क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे सीट नॉट अलॉटेड करके लिखा आता है। ठीक है, तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, वापस से अब हम जाते हैं और फ्लॉट वाले ऑप्शन को क्लिक करने की कोशिश करते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे फ्लॉट वाले ऑप्शन को भी क्लिक करते हैं। तो देखिए पेज थोड़ा सा लोड लेगा और यहाँ पे इसमें भी लिखा आता है the student has been not allotted a seat due to seat will not available at the time of seat allotment and he she will attend next round of counselling. अब बात यहाँ पे ये उठता है कि हमें नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग हमें कैसे अटेंड करना है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ नेक्स्ट राउंड का काउंसलिंग के लिए आपका क्या प्रोसेस है। कल हमारा बात हुआ है, इसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो आपको यहाँ पे igkv का स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा इंस्टाग्राम हैंडल का। आइए यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेते हैं, सर सेकंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए आगे का प्रोसेस क्या है? ठीक है, क्या प्रोसेस है भाई आगे का, ये हमने igkv से पूछा हुआ। ठीक है, फिर इनके द्वारा यहाँ पे कहा गया कि जिनको कॉलेज नहीं मिला है उनको कुछ नहीं करना है, जिनको कॉलेज मिल गया है वो फ़ी पे करने के बाद फ्लॉट ऑप्शन में क्लिक करके सेकंड राउंड के काउंसलिंग को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे साफ होता है कि जिनको कॉलेज मिल गया है उनको फ्लॉट ऑप्शन करके सेकंड राउंड में जाना है और जिनको कॉलेज नहीं मिला है उनको अब कुछ नहीं करना है, केवल आपको वेट करना है चौदह तारीख का। तो यहाँ पे इनका इंस्टाग्राम स्टेटमेंट से क्लियर होता है कि अब आपको ना कोई फॉर्म भरना ना कोई कुछ करना है। ठीक है, केवल आपको चौदह तारीख का वेट करना है। चौदह तारीख को आपका लिस्ट आएगा कि कितने सीटें खाली हैं, उसके बाद से आपका एडमिशन का जो प्रोसेस है वो आपका अलॉटमेंट और एडमिशन दोनों प्रोसेस उसके बाद से चालू हो जाएंगी। बट अगर आपको फिर भी डाउट आता है तो आप इंस्टाग्राम में जा करके igkv Raipur का जो इंस्टाग्राम ऑफिशियल हैंडल है आप उनसे वहाँ पे कांटेक्ट करके इनको कंफर्म कर सकते हैं। बट मैं आपके बहुत सारे डाउट आ रहे थे इसलिए कोशिश किया कि आपको यहाँ पे अच्छे से समझा दूँ। तो आप बेफिक्र रहिए, आपको कहीं कुछ नहीं करना है, कोई चीज़ें आपको अब नहीं करनी है, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, आप वेट करिए चौदह तारीख का। ठीक है, वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।